चलिए जानते हैं आज देश और दुनिया की सिलेक्टेड काम की और महत्वपूर्ण 25 बड़ी खबरों को सिर्फ 10 मिनट में। पर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दें और इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। दिल्ली सीएम के पीए की जमानत याचिका हुई खारिज। मालीवाल ने कहा था विभव का रसूख मंत्रियों जैसा, उसे बेल मिली तो मुझे खतरा। जी हां दोस्तों, स्वाति मालीवाल से मारपीट केस में सोमवार 27 मई को अरविंद केजरीवाल के पीए विभव कुमार की जमानत याचिका तीस हजारी कोर्ट से खारिज कर दी गई। विभव ने 25 मई को कोर्ट में याचिका लगाई थी। सुनवाई के दौरान स्वाति भी कोर्ट में मौजूद रही। विभव के वकील हरिहरन ने सुनवाई के दौरान आरोप लगाया कि जब सेंसिटिव बॉडी पार्ट्स पर चोट के निशान नहीं मिले तो गैर इरादतन हत्या की कोशिश का सवाल ही नहीं है। नहीं विभव का स्वाति को निर्वस्त्र करने का कोई इरादा था, ये चोटें खुद को पहुंचाई जा सकती है। विभव के वकील ने यह भी कहा कि पुराने जमाने में ऐसे आरोप कौरवों पर लगे थे जिन्होंने द्रौपदी का चीरहरण किया था। स्वाति ने यह एफआईआर पूरी प्लानिंग करके तीन दिन बाद दर्ज कराई है। ये दलीलें सुनकर स्वाति कोर्ट रूम में ही रो पड़ी। स्वाति ने बताया कि विभव कोई आम आदमी नहीं है, वह मंत्रियों को मिलने वाली सुविधाएं इस्तेमाल करता है, उसे जमानत मिली तो मुझे खतरा है। चलिए दोस्तों जान लेते हैं इसके बाद अगली खबर। 5 जुलाई को आपके बैंक अकाउंट में आ जाएंगे साढ़े आठ हजार रुपए। राहुल गांधी ने बता दी पहली किस्त की तारीख। जी हां दोस्तों, लोकसभा चुनाव 2024 के सातवें और आखिरी चरण के चुनाव प्रचार में लगे कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी ने बिहार के आरा में एक रैली को संबोधित किया। इस दौरान उन्होंने कहा कि देश में गरीबों की एक लिस्ट तैयार की जाएगी, हर गरीब परिवार से एक महिला का नाम चुना जाएगा, इंडिया गठबंधन सरकार बनाएगा और देश के करोड़ों गरीब महिलाओं के बैंक खाते में साढ़े आठ हजार रुपए आएंगे। उन्होंने कहा कि इंडिया गठबंधन के सामने दो समस्याएं हैं, एक अमीर गरीब असमानता और दूसरी बेरोजगारी। कांग्रेस पार्टी इन दोनों समस्याओं को एक झटके में ही ठीक करने जा रही है। चलिए दोस्तों जान लेते हैं इसके बाद अगली खबर। सोशल मीडिया में मोदी पर भारी है राहुल गांधी, लाइक्स दुगने, शेयरिंग तीन गुने, व्यूज 21 करोड़ ज्यादा, 50 दिनों की यह कहानी। जी हां दोस्तों, फेसबुक, इंस्टाग्राम और यूट्यूब पर नरेंद्र मोदी दुनिया में सबसे ज्यादा फॉलो किए जाने वाले राजनेता हैं, लेकिन दोस्तों व्यूज लाइक्स के मामले में वे राहुल गांधी से काफी पिछड़ते हुए दिखाई दे रहे हैं। बात करें सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के टोटल लाइक व्यूज की, तो दोस्तों यहां पर सोशल मीडिया पर राहुल गांधी की फैन फॉलोइंग जबरदस्त है। युवाओं में राहुल गांधी सबसे ज्यादा पॉपुलर दिख रहे हैं। राहुल गांधी के हर वीडियो पर लाखों व्यूज आते हैं, खासकर नरेंद्र मोदी की वीडियो से तो कई ज्यादा लाइक और व्यूज आते हैं। इससे यह पता चलता है कि सोशल मीडिया पर नरेंद्र मोदी से ज्यादा राहुल गांधी पॉपुलर फिलहाल हो रहे हैं। चलिए दोस्तों जान लेते हैं इसके बाद अगली बड़ी खबर। दिल्ली में 1 जून को होने वाली इंडिया ब्लॉक की मीटिंग में शामिल नहीं होगी टीएमसी, ममता ने बताई यह वजह। जी हां दोस्तों, तृणमूल कांग्रेस 1 जून 2024 को होने वाली इंडिया गठबंधन की बैठक में शामिल नहीं होंगी। सूत्रों के मुताबिक टीएमसी ने इसकी वजह भी बताई है। सामने आया है कि मीटिंग वाले दिन ही लोकसभा चुनाव के सातवें और अंतिम चरण का मतदान है, जिसको देखते हुए पार्टी के प्रमुख नेता व्यस्त रहेंगे। सूत्रों के मुताबिक कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने 1 जून की दोपहर को इंडिया गठबंधन के घटक दलों के नेताओं की बैठक बुलाई है। टीएमसी के सूत्रों ने कहा है कि बैठक वाले दिन पश्चिम बंगाल में 9 सीटों पर मतदान होगा, जिसमें कोलकाता की 2 सीट, कोलकाता दक्षिण और कोलकाता उत्तर भी शामिल है।
जो पार्टी के लिए महत्वपूर्ण है। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं इसके बाद अगली बड़ी खबर। पुणे पोर्स कार केस, नाबालिग के पिता ने ब्लड सैंपल बदलवाया, शराब की बात छिपाने के लिए घूस दी, सैंपल डस्टबिन में फिकवाया, डॉक्टरों समेत तीन हुए गिरफ्तार। जी हाँ दोस्तों, पुणे पोर्स एक्सीडेंट केस में सोमवार को सुबह क्राइम ब्रांच ने दो डॉक्टर्स समेत तीन को गिरफ्तार कर लिया। पुलिस ने बताया कि अरेस्ट किए गए ससून जनरल हॉस्पिटल के फोरेंसिक डिपार्टमेंट के हेड डॉक्टर अजय तावरे और डॉक्टर श्रीहरि हेलनोर पर नाबालिग आरोपी का ब्लड सैंपल बदलने का आरोप लगा है। तीसरे आरोपी का नाम अतुल घटकांबले है। उस पर आरोप है कि उसने डॉक्टरों की मदद की। पुलिस कमिश्नर अमितेश कुमार ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया कि नाबालिग आरोपी के पिता विशाल अग्रवाल ने डॉक्टरों को ब्लड सैंपल बदलने के लिए घूस दी थी। डॉक्टरों ने ओरिजिनल ब्लड सैंपल डस्टबिन में फेंक कर किसी अन्य शख्स का ब्लड सैंपल लेकर रिपोर्ट बनाई, जिससे नाबालिग के नशे में होने की बात छिपाई जा सके। दोस्तों, पुलिस ने नाबालिग के पिता के खिलाफ धोखाधड़ी, क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी और सबूतों से छेड़छाड़ का केस भी दर्ज किया। इससे पहले उनके खिलाफ जुवेनाइल जस्टिस एक्ट के तहत बच्चे पर ध्यान न देने का मामला भी दर्ज हुआ था। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं इसके बाद अगली बड़ी खबर। केजरीवाल की सुप्रीम कोर्ट से अपील, जमानत सात दिन बढ़ाएं, आम आदमी पार्टी बोली सीएम का वजन सात किलो घटा, कीटोन लेवल बढ़ा, गंभीर बीमारी के हैं संकेत। जी हां दोस्तों, दिल्ली शराब नीति घोटाला केस में जमानत पर चल रहे मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने सुप्रीम कोर्ट में नई याचिका लगाई। इसमें उन्होंने मेडिकल कंडीशन के आधार पर जमानत को सात दिन और बढ़ाने की मांग की है। केजरीवाल को ईडी ने इक्कीस मार्च को गिरफ्तार किया था। केजरीवाल की इक्कीस दिन की जमानत एक जून को खत्म हो रही है। आम आदमी पार्टी के मुताबिक गिरफ्तारी के बाद केजरीवाल का वजन सात किलो कम हो गया है और उनका कीटोन लेवल भी हाई है, जो किसी गंभीर बीमारी का संकेत हो सकता है। ईडी के केस में जेल जाने के 50 दिन बाद सुप्रीम कोर्ट ने जमानत दी थी। केजरीवाल को 10 मई को दिल्ली की तिहाड़ जेल से रिहा कर दिया गया था। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं अगली खबर। सरकार ने फेक इंटरनेशनल कॉल्स को ब्लॉक करने के लिए कहा, इन कॉल्स के आने पर भारतीय मोबाइल नंबर दिखाई नहीं देते, संचार साथी पर शिकायत कर सकते हैं लोग। जी हां दोस्तों, सरकार ने टेलीकॉम ऑपरेटर्स को उन सभी फेक इंटरनेशनल कॉल्स को ब्लॉक करने का निर्देश दिया है जो कॉल आने पर भारतीय नंबर दिखाई नहीं देते हैं। डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकॉम यानी कि डोट को इससे जुड़ी शिकायतें मिल रही थी। इन कॉल्स के जरिए लोगों के साथ साइबर क्राइम और फाइनेंशियल फ्रॉड किया जा रहा था। इन कॉल्स का इस्तेमाल fake digital arrest, FedEx scam, courier में ड्रग्स या नशीले पदार्थ, खुद को सरकारी और पुलिस अधिकारी बताना, ट्राई या टेलीकॉम डिपार्टमेंट अधिकारी होने का दिखावा करके मोबाइल नंबर बंद करने की धमकी देना सहित अन्य कामों के लिए किया जाता था। बयान में कहा गया है कि डोट और टेलीकॉम सर्विस प्रोवाइडर टीएसपी ने साथ मिलकर किसी भी भारतीय टेलीकॉम कस्टमर्स तक पहुंचने वाले इंटरनेशनल फेक कॉल्स को पहचान करने और उन्हें ब्लॉक करने में मदद करने के लिए एक सिस्टम तैयार किया है। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं अगली खबर। बंगाल में 135 किलोमीटर प्रति की रफ्तार से तूफान रेमल का हुआ लैंडफॉल, पेड़ खंभे उखड़े, दो लोगों की मौत, कोलकाता एयरपोर्ट पर 21 घंटे बाद उड़ानें हुई शुरू। जी हां दोस्तों, खतरनाक चक्रवाती तूफान रेमल रविवार रात साढ़े आठ बजे पश्चिम बंगाल के कैनिंग और बांग्लादेश के मोंगला में एक किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से आया। लैंडफॉल चार घंटे तक चला। इस दौरान तटीय इलाकों उत्तर और दक्षिण चौबीस परगना, पूर्वी मेदिनीपुर, दीघा, काकद्वीप, जयनगर, कोलकाता, हुगली और हावड़ा में 60 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवाएं चली और बारिश हुई। तूफान से पश्चिम बंगाल के दक्षिणी तटीय इलाकों के 24 ब्लॉक और उन्यासी वार्ड प्रभावित हुए। इन इलाकों के पंद्रह हजार घरों को नुकसान पहुंचा। वहीं दोस्तों राजधानी कोलकाता में सौ से ज्यादा पेड़ और बिजली के खंभे उखड़ गए, सड़कों पर पानी भर गया। कोलकाता और सुंदरबन में दो लोगों की मौत की भी खबर है। वहीं कोलकाता के सुभाष चंद्र बोस एयरपोर्ट पर 21 घंटे बाद फ्लाइट सर्विस दोबारा शुरू हो गई। तूफान से पहले रविवार को इसे बंद कर दिया गया था। तीन सौ चौरानवे फ्लाइट्स कैंसिल हुई थी। चलिए दोस्तों जान लेते हैं इसके बाद अगली खबर। सेक्स स्कैंडल के आरोपी प्रज्वल रेवन्ना ने वीडियो जारी किया, कहा इकतीस मई को एसआईटी के सामने पेश होऊंगा, मुझ पर लगे सभी आरोप झूठे हैं। जी हां दोस्तों, कर्नाटक में सेक्स स्कैंडल के आरोपी प्रज्वल रेवन्ना ने सोमवार को कहा कि मैं इकतीस मई को एसआईटी के सामने पेश होऊंगा, मेरे खिलाफ लगे सभी आरोप झूठे हैं, मुझे अदालत पर भरोसा है और विश्वास है कि मैं अदालत के जरिए झूठे मामलों से बाहर आऊंगा। वहीं दोस्तों प्रज्वल का यह बयान पूर्व प्रधानमंत्री एच डी देवगौड़ा और उनके दादा की गुरुवार तेईस मई को दी गई चेतावनी के तीन दिन बाद आया है। पूर्व प्रधानमंत्री ने कहा था कि वे भारत लौट आएं और जांच का सामना करें। उन्होंने यह दावा भी किया कि इस मामले की जांच में उनके और उनके परिवार की तरफ से कोई दखलंदाजी नहीं की जाएगी। चलिए दोस्तों जान लेते हैं इसके बाद अगली खबर। भाई बहन पर नहीं फूटेगा ठीकरा, खड़गे साहब आपकी नौकरी जाने वाली है, अमित शाह ने बताया चुनाव के बाद कांग्रेस क्या करेगी। जी हां दोस्तों, उत्तर प्रदेश के कुशीनगर लोकसभा सीट पर जनसभा को संबोधित करते हुए केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने कांग्रेस पर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि चार जून को एनडीए की जीत निश्चित है और उसी दिन राहुल गांधी की टीम एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करेगी और अपनी हार के लिए ईवीएम को दोष देना शुरू कर देगी। अमित शाह ने आगे कहा कि मल्लिकार्जुन खड़गे को यह समझने की जरूरत है कि इन भाई बहनों को दोषी नहीं ठहराया जाएगा। जनसभा को संबोधित करते हुए गृह मंत्री अमित शाह ने कहा कि कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे को लोकसभा चुनाव में हुए नुकसान के लिए दोषी ठहराया जाएगा। चलिए दोस्तों जान लेते हैं इसके बाद अगली बड़ी खबर। तपती गर्मी के बीच आई गुड न्यूज, पांच दिन में आ रहा है मानसून, मौसम विभाग बोला बम्पर होगी बारिश। जी हां दोस्तों, देश भर में भीषण गर्मी के मार से जल्द ही राहत मिलने वाली है। भारतीय मौसम विज्ञान विभाग यानी कि आईएमडी ने मानसून को लेकर एक खुशखबरी दी है। आईएमडी के अनुसार अगले पांच दिन के दौरान केरल में मानसून दस्तक देने जा रहा है। आईएमडी ने बताया कि इस बार भारत के मानसून कोर जोन में सामान्य से अधिक बारिश हो सकती है। मौसम विभाग ने कहा कि मानसून की एंट्री के लिए केरल में स्थिति अनुकूल है। अगले पांच दिनों के दौरान मौसम में बदलाव देखने को मिलेगा। आईएमडी ने कहा कि उत्तर पूर्व भारत में सामान्य से कम, उत्तर पश्चिम में सामान्य और मध्य एवं दक्षिण प्रायद्वीपीय भारत में सामान्य से अधिक मानसून वर्षा का पूर्वानुमान है। इसके अलावा दक्षिण प्रायद्वीपीय भारत के कुछ हिस्सों को छोड़कर जून में देश में अधिकतम तापमान के सामान्य या सामान्य से अधिक रहने का अनुमान है। चलिए दोस्तों जान लेते हैं अगली खबर। येदियुरप्पा पर एफआईआर करने वाली महिला की हुई मौत, कैंसर का इलाज नहीं मिला। कर्नाटक पूर्व सीएम पर बेटी से यौन शोषण का आरोप लगाया था। जी हां दोस्तों, कर्नाटक के पूर्व मुख्यमंत्री और सीनियर बीजेपी नेता बी एस येदियुरप्पा पर 15 मार्च को पॉक्सो एक्ट के तहत एफआईआर दर्ज हुई थी। यह एफआईआर दर्ज कराने वाली महिला की 26 मई को मौत हो गई। वह लंग कैंसर की मरीज थी। हिंदू की एक रिपोर्ट के मुताबिक महिला रविवार की रात हुली माऊ के हॉस्पिटल में पहुंची थी। तिरपन साल की इस महिला को सांस लेने में दिक्कत हो रही थी, लेकिन इलाज नहीं मिलने के चलते उसने दम तोड़ दिया। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं अगली बड़ी खबर। सैंतीस साल के हॉलीवुड एक्टर जॉनी वेक्टर की हत्या, कार से सामान चुरा रहे थे चोर, रोकने की कोशिश हुई तो गोली मारी। जी हां दोस्तों, हॉलीवुड एक्टर जॉनी वेक्टर की शनिवार सुबह लॉस एंजलिस में गोली मारकर हत्या कर दी गई। सैंतीस साल के एक्टर सुबह साढ़े तीन बजे अपने कलीग के साथ साउथ होप स्ट्रीट में घूम रहे थे। इसी दौरान मास्क पहने तीन चोर उनकी कार से कुछ चुराने की कोशिश कर रहे थे। वेक्टर की मां और पुलिस के मुताबिक एक्टर ने चोरों को रोकने की कोशिश नहीं की, फिर भी एक चोर ने उन्हें गोली मार दी और फिर सभी वहां से भाग गए। गोली लगने के बाद एक्टर को लोकल हॉस्पिटल ले जाया गया, जहां उन्हें मृत घोषित कर दिया गया। जोनी ने जर्नल हॉस्टल, साइबेरिया और क्रिमिनल माइंड जैसे शोज में काम किया था।